वाशबात पंच शम्बे 16 अप्रेल साल 2020 की न्यूस बिलिटिन के साथ हुमेरा बलोच की दुरूत पश्चुमा अवारन मा कुरान समेट बलोच स्तान बर में फोजी ओपरेशन जारी अगवा लूटमार सेकडोंगर नजरे आतिश हुकुमती लोगडाउन के सबब वाइस पर बलोच मिसिंग परसंस की केंप की आरजी बंदिश में तवसीन कुरोना वारेस से निमटने के लिए बलोच स्तान डॉक्टरों ने चंदा महीम शृरू किया कुरोना वारेस से कुटा के 18 डॉक्टर सम geography बड़ी तादाद में तबी हमला मतसर कुरोणा वारे से दुनिया बर में 20 लाग से जाएट अफराद मतस्य आमवाद की तादा 1 लाग 20 हजार से जाएट ये थी आज की एहम तेरीन ख़बरों की शेसुरखियां आईए न्यूस बिलिटन के पहले हिसे में बलुचस्तान से मतले ख़बरे सारें बलुच से सुनते हैं बलुचस्तान की जिलह केच और पंजगूर की नवाही आलाकों में पाकिस्तानी फोर्सिस की दूसरे रोज भी आपरेशन जारी रहा दौरान आपरेशन की अफराद को हिरासत में लिया गया जराय ने रेडियो जरुमबिश को बताया के गुजशता रोज शाम के वक्त कोलवा के लागे बिदरंग, नाग, कुलदान और कड़े होटल में आपरेशन का आगास किया गया जो आज भी जारी रहा बिदरंग में आपरेशन के दौरान फोर्सेज ने मास्टर, बदल, वलदे, यार मुहमद को हिरासत में लेकर नामालू मकाम पर मुन्तकिल कर दिया जबके नाग, कुलदान और कड़े होटल में घरों को नजरियातिश करने की इतलात मौसूल हुई है पाकिस्तानी फोर्सेज ने नाग में प्राइमरी स्कूल पर अपना चौकी भी काइम कर दिया है फोर्सेज ने पंजगूर के लाके केलकूर में कलेडी, पलेमक और सेतुक में आपरेशन करते हुए लोगों को तशदुत का निशाना बनाया आपरेशन के दोरान फोर्सेज ने कलेडी से अजीम नामी शख्स हिरासत में लेकर नामालू मकाम पर मुन्तकिल कर दिया जबकि फोर्सेज ने काष्ट में अपनी चौकी काइम कर दी है ख्याल रहे गुजशता रोज भी पंचगूर से दोरान आपरेशन कई अफराद को हिरासत में लिया गया था असकरी हुकाम की जानब से ताहल मذکورा इलाकों में आपरेशन के हवाले से कुछ नहीं बताया गया है बलूच लबरेशन आर्मी के तर्जमान जीन बलूच ने कहा के हमारे सरमचारों ने दो मुखतलिफ हमलों में तेल और गयस तलाश करने वाली कमपनी और पाकिस्तानी फोर्सेस को निशाना बनाया तर्जमान ने कहा काहन के पहाड़ी आलाके रस्तरे में तेल औगेस तलाश करने वाली कमपनी के पैदल एहलकारों पर उस वक्त हमला किया गया जब वो इलाके में सर्वे में मसरूफ थे जिसके नतीजे में एक फौजी एहलकार हलाक और दो जखमी हुए जबकि गाड़ी को नुकसान पहुंचा तर्जमान ने आखर में कहा कि BLA इस अज़म का आदा करते है कि बलूचस्तान में किसी भी इस तहसाली मनसूबे को जारी रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और काबिस फोर्स पर हमले जारी रहेंगे युनाइटड बलूच आर्मी के तर्जमान मजार बलूच ने कहा है कि काबिस रियासत के इस तहसाली मेंशम पर लेवीज फोर्स के हमनवाई और पेश पेश होने पर पहले भी मतादद बार वार्निंग देने की बावजूद भी सर्मचार सخت असकरी कारवाई करने से ग्रे करते हैं जबके काबिस रियासत बलूच इसतान में और खासकर कोहस्तान मरी के चंद मखसूस इलाकों में जिन में तली, कलगरी, नीलग, मूरानी, सियाहे, कच, सार्तिन, कहूर, शाहू, कंडग और कटन के मकामात पे अपने लूट मार करने की अमल को तेज करने के लिए च जर्खरीन एजिन्टों समेत मकामी और गेर मकामी ठेकदारों के जरीए बलूच कौम के मर्जी के खिलाफ बलूच कौम की साहिल और वसाइल की लूट खसूट को तेजी से जारी रखना चाते हैं, जो के बलूच कौम को गते कबूल नहीं है, मजार बलूच ने मज़ीद कह के सर्मचार बलूच कौम के मर्जी के बराकस किसी भी अमल के खिलाफ शिद्द से मजाहिमत जारी रखेंगे। समाजी रापते की वेब साइट ट्विटर पर बलूच आज़ादी पसंद रहनमा अख्तर नदीम ने इस हवाले से बयान दिया है कि जारियत के दौरान पाकिस करोना की आड़ में बलूच अस्तान में अपनी नसल कशाना पालिसियों में तेजी ला रही है लापता बलूचों की बाज़ेबी के लिए काम करने वाली तन्जीम वाइस फर बलूच मिसिंग परसंस के वाइस चेर्मेन मामा कदीर बलूच ने एक वीडियो पेगाम जारी क करते हुए कहा कि मैं मामा कदीर वाइस फर बलूच मिसिंग परसंस का वाइस चेर्मेन इस वह तक कव्म से मुखातिब हूँ कि आज मैं अपना कैम्प बुकरताली कैम दो बारह शुरू करने वाला था कि दोस्तों के और कुरोना की वज़े से फिर दो बारह मुझे एक अफ से कि मैं गवर्मेंट आफ पाकिस्तान इंसानियत को के अधारे और तमाम यूर्पी जूनियन अक्वा मुझे से पहले भी अपील कर चुका हूँ कि कोरोना ऐसी मरज है कि वह अगर शैर में बाजार में दुकानों में ट्रांस्पोर्टरों में जहां भी है पगर सकता है तो मबतला हो गए है तो इसलिए अकुबत खानूमें भी जितने लोग कैड़ है या अकुबत खानूमें बंद तो हो सकता है उनको भी कोरोना का मरज लग सकता है या पहुंच सकता है और बहुत से लोगों को आप उठाके ले जाके अकुबत खानूमें बंद करते हैं हो सकता ह में से किसी को कुरोना की मरज हो और हो जाके अंदर दूसरों को भी ये मरज लग जाए तो इंत्याहिए खतरनाक है हम पहले भी अपील कर चुके हैं कि अकुबत खानू में या जेलों में जितने भी लोग हैं उनको बाइफाज़त तोर पे बाजिया किया जाए या अदालतों में पेश किया जाए ताकि ये मुजी मरज से उनकी जान बचे अज दूसरे बात ये है कि मैं तमाम अपने कौम से और इंसानी अकूब के लोगों से अपील करता हूं कि 19 अपरेल 2009 को बलोच लापता अफराद सिंदी मौजर पश्टूं जितने भी लापता हैं लोग जो भी हैं उनके लिए कंपियन शुरू कर रहे हैं हम लोग इसमें मैं तमाम दोस्तों से अपील करता हूं इंसानी अकूब के हैं भी पर्टी से पार्टीों से तलबा करता हों कि वो इस कंपियन में इससाने ताके दुनिया को पता चले के बलोचस्तान में 50 अजार से जाइद लोग इस वक्त जिबरी तोर पर लापता हैं और अकुबत खानूमें जियते से रहे हैं इसी तरह पश्टूं 35 अजार के करी लोग लापता हैं जिबरी तोर पर और इसी तरह 10 अजार से उपर सिंध के लोग लापता हैं अकुबत इसी तरह माज़र कराची के जो माज़र ब्रादरी है उनके भी हजारों की तादाद में लोग लापता हैं उनके लिए लिए हम ये सब के लिए कंपियन शुरू करना है तो मैं दोबारा अपील करता हूँ तमाम इनसानी हकुग के लोगों से तमाम पार्टियों से तमाम तलबा तन्जीमों से सेवल सुसाइटी से के वो इस कंपियन में हमारे साथ शिर्कत करें और इस सोशल मेडिया पर ये कंपियन चलाएं बड़ी महरबानी होगा मामा कदीर ने अपने वीडियो पेगाम के आखर में इनसानी हकुग के इलम बरदारों सियासी कारकुनों सोशल मीडिया एक्टिविस्ट समय सियासी और तलबा तन्जीमों से पील करते हुए कहा कि 19 अपरेल को तमाम लापता अफराद सिंधी महाजिर पश्टून और इस हवाले से लापता राशिद हुसेन की हमशीरा फरीदा बलोच ने समाजी रापते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक ट्विट में कहा कि 19 अपरेल को खुफिया एजिंसियों के हातों अखवा होने वाले लापता अफराद की बाज़े अबी के लिए सोशल मीडिय केमपेंड का इनकात किया जा रहा है मैं तमाम इनसानी हकुक के अलंबरदारों और सोशल मीडिया कारकुनों से अपील करती हूँ उसमें हिस्सा लेकर लापता अफराद के आवाज बुलंद करें वाज़ रहे 19 अपरेल के केमपेंड के लिए हैश सेव मिसिंग परसंस के हैश टेक को इस्तमाल किया जाएगा बलुचिस्तान में डॉक्टरों ने करोना वाइरस से बचाओ के हिफाज़ती सामान के खरीदारी के लिए सरकारी हस्पितालों में चंदे महम शुरू कर दी है डॉक्टरों के बकॉल हकूमत ने अक्सर हस्पितलों में उन्हें ताहाल मुकमल हिफाज़ती किट्स और दीगर सामान फराहम नहीं किया है। इसलिए उन्हें मजबूरन अपनी मदद आपके तहत हिफाज़ती सामान खरीदना पड़ रहा है। बलुचिस्तान में कुरोना वाइरस से 18 डॉक्टरों समेत बड़े पेमान पर तिभी अमले के दीगर एहलकार मतासर हुए हैं। कुईटा सेवल इस्पिताल में ताइनात डॉक्टर आईशा खान के बेकौल कुरोना वाइरस के खिलाफ फरंट लाइम पर लड़ने वाले डॉक्टर्स के हिफाज़त पर हुकूमत संजीदगी से कोई तवज़ा नहीं दे रही है। मंगचर से 80 किलो मीटर दूर जोहान के हसास इलाका रोबदार में नामालू मसल्ह अफराद ने फारिंग करके हज़ूर बखश वलदे मुहमद सिदेग बंगलजई को हलाक कर दिया जबके उनके दीगर तीन साथियों को बंदू के बट्ट मार कर जखमी कर दिये और फरार ह गए एक और वाके में पुलीस जराय के मताबिक पंजगूर चतकानतार आफिस के रहाशी सनावला और्फ चौदरी वलदी सब्जल ने अपने भाई अबेदल्ला को खंजर मार कर कतल कर दिया वाज़ रहे कि दोनों भाई मजदूर पेशा हैं और लॉकड़ान के बाइस बे जनी बख्ष गोट के रहाशी नौजवान सद्दाम हुसें वलदी नासिर खान ने खुदकुशी कर ली ताहल वज़ुहत मालूम नहीं हो सके हैं पश्तुन खामली अवामी पार्टी की रुकुन सुबई असेंबली नसरुला खान जेरे ने कहा है कि करोना वाइरस के मतासरें की खिदमात उन पर कोई एहसान नहीं बलके हमारा फरीज़ा था पार्टी के चेर्मेन महमुद खान अचकजई की हिदायत की रोशनी में पार्टी के कारकुनों ने जिस जोश जजबे से मतासरें की मदद में अपनी सलाहितों को बरौई कार लाया मौजुदा सलेक्टिड हुकूमत हर शौबे जिन्दगी समय हर किसम के हालात से नमचने में नाकाम हो चुकी है और अवाम को रिलीफ देने की बजाए उनके लिए मज़ीद मसायल और मिश्कलात का सबब बन रही है बलुचस्तान असेंबली में अपोजिशन अराकीन ने कहा है कि सुब़े हुकूमत कुरोना वाइरस की रोक थाम ट्रड़ी दल के खात में तरकियाती मनसूबों की मुंसफ़ान तक्सीम समयत हर शौबे में नाकाम है हकूमत अवाम और अपने वज़रा तक का इत्माद खो चुकी है लहाज़ा उसे हुकूमरानी का कोई हक नहीं अपोजिशन जमायते कुरोना वाइरस के पहलाओ की वज़ा से एक रिज़ा है मावनीन खुसूसी की ताइनाती कलदम करार देने का अदालती फैसला हक की फता है मावनीन खुसूसी ने अवामी मफादात के बज़ाए जाती मफाद हासल किये पारलिमानी कमेटी और पबलिक एकाउंट्स कमेटी के जरीए उन से तहकीकात होनी चाहिए कटपुतली वजिरला बलुचिस्तान जामकमालख खान ने अपने समाजी रापते की साइट ट्विटर में ट्विट करते हुए कहा है कि बलुचिस्तान में 38 नई केसे सामने आई हैं 28 का तालुक कोईटा जबके दीगर 10 का तालुक नसीराबाद डिवियन से है उन्होंने अवाम से दर्खास की के मास्क पहने समाजी रापता रखें और गेर जरूरी सफर से परहेंस करें जबके कटपुतली हकुमत बलुचिस्तान की तरजमान लियाकत शहवानी के मताबक बलुचिस्तान में कुरोना वाइरस से मतासर अफराद की तादाद 277 हो गई मकामी सथे पर कुरोना से मतासर अफराद की तादाद 129 हो गई अब तक 137 मरीज से हतियाब हो चुके हैं वाज़ रहे कि हालिया दिनों में बलुचिस्तान में मकामी सते पर कुरोना केसिस में तेजी आ रही है दूसरी जानब डेरलायार के एक ही खांदान के 9 अफराद में कुरोना वाइरस की तस्दिक हुई है इंतिजा में के मताबिक 11 अफराद के सेंपल लिए गए थे जिन में 9 के रिपोर्ट पाजिटिव आए मतासरीं को कुरंटाइन सेंटर मंतकिल करने की कोशिश की जा रही है डियेचो के मताबिक मतासरीं कुरंटाइन सेंटर जाने को तयार नहीं अब इलाके और आलमी खबरें खलिल वाडिला पेश करेंगी पाकिस्तान में ओने वाली 107 अलाकतों में सबसे ज्यादा अलाकतें केबर पक्तूनकुआ में 38, सिंद में 35, पंजाब में 28, बलोचिस्तान में 2, गिलगत बलतिस्तान में 3 और इसलामाबाद में 1 अलाकत हो चुकी है वाज़ रहे के पाकिस्तान बर में जारी जुजवी लौकडून में नर्मी कर दी गई है और बरामदी सनत को मकमल कोलने का पैसला भी किया गया है पाकिस्तान में कुरोना वाइरस से मुतासरा अपराद की तादाद में मसलसल इजापे के बाद मुलक बर में 23 मार्च से जारी लौकडून में पहले 14 अपरेल तक तोसी की गई थी लेकिन अब हुकूमत ने लौकडून में मजीद 2 अपते तोसी का एलान कर दिया है पाकिस्तान के दीगर सुबों के मुकाबले में केबर पक्तून कुआ में कुरोना वाइरस से मुतासरा और अलाक होने वालों की तादाद में तेजी से एजापा हो रहा है गुजश्चता 24 दिनों के दोरान सुबे में मुतासरा अपराद के लिए 172 मकामात को करिंटीन या मराकज करार दिया गया है सुबाई दारल हुकूमत पिशावर में 22 मराकज में 2000 अपराद को आईसोलेट किया गया है केबर पक्तुनकुआ में दीगर मरीजों के साथ साथ बारा डाक्टर आठ नर्सेज और पेरा मेडिकल स्टाप के दो एलकार भी करोना वाइरस का शिकार हो चुके हैं बारत में करोना वाइरस से मुतासरा अपराद की तादा 10,000 से तजावस कर गई है एक अरब 30 करोड आबादी वाले मुलक बारत में इसी तनाजर में लाकडाउन को 3 मई तक वस्त दे दी गई है सक्त लाकडाउन के वज़ा से बारती मैशत को शदीद असरात बरदाश करना पड़ेंगे ताहम गुजशता रोज बारती वजीर आजम नरंदर मोदी ने बारती अवाम से इलतमास की है के वो तन्जीम का मुझारा करें दूसरी जानब नीपाल में भी लाकडाउन में तोसी का एलान किया गया है दूनिया बर में करोना वाइरस से मुतासरा अपराद की तादा दो मिलियन से तजावस कर गई है आज बुद के रोज तक करोना वाइरस के नतीजे में ओने वाली अलाकतें भी सवाल लाक से जायद होचकी है इस वाइरस के पहलाओ के इतबार से अमरीका सरेपेरिस्ट है जहां 6,14,246 अपराद में इस वाइरस की तश्कीस होचकी है जबके वहाँ अब तक 26,64 अपराद अलाक भी होचके हैं इस्पेन में करीब पोने 2,00, अपराद में इस वाइरस की तजदीक होचकी है अमरीकी सदर डॉनल्ड ट्रम्प ने आलमी अदारे सेथ को अमरीकी सर्माय की परामी रोकने का एलान किया है सदर ट्रम्प ने ये एलान करते हुए का है कि इस आलमी अदारे ने वाइरस के पहलाओ को रोकने के लिए कापी एकदामात नहीं किये उनोंने का चीन में इस वाइरस का पहलाओ शुरू हुआ तो आलमी एदारह सहत इसकी रोकताम में नाकाम रहा गुजशता अपते सदर्ट टरंप ने एक प्रेस बरेपिंग में इलजा मायद किया ताकराि आलमी अदारे सेयत की नाकसकारकरदy इस वाइरस के पहलाओं की वज़ा बनी सदर्ट टरम्प ने कहा के आलमी अदारे सहत अपनी बनियादी जिम्मेदारियों के अंजाम दई में नाकाम रहा जिसके लिए इसे जवाबदा होना होगा जदीद आर्ट से मतलिक दुनिया के सबसे बड़े नुमाइश डोक्यो मेंटा के निकात की तैयारियां अब उनलाइन हो रही है हर पांच बरस बाद मुनकद की जाने वाली इस नुमाइश को 18 जून से 25 सितंबर 2022 में जर्मन शेर कासेल में मुनकद होना है डोक्यो मेंटा सुसाइटी के डारेक्टर जर्नल जावे ने शूरमान ने का है के नुमाइश की तैयारी को तेज रप्तारी से डिजिटल तरीके पर मुन्तकल किया जा रहा है वाज़ रहे के कुरोना वाइरस की वज़ा से दुनिया बर में सपरी पाबंदियां आएद हैं और इस तनाजर में नुमाइश में शामिल पनकारों से रू बरू मुलाकाते मुश्कलात का शिकार हैं इस पंदरवी आलमी नुमाइश में इंडोनेशिया के रावन गुरूपग के पनकारों के शाकार शामिल किये जाना है